I welcome you again in this channel Sachchidanand learning channel. Student, आज हम लोग ऐसे पढ़ेंगे निबंध pollution पर, और हम बता दें कि class 11 और 12 दोनों में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फाइनल class 12 में ये 12 नंबर के आते हैं। आ, इसके पहले हम बता दें स्टूडेंट कि हमारे इस चैनल में नीचे class 11 और 12 का पूरा जो ग्रामर पोर्शन है कवर किया जा चुका है। लिंक नीचे पड़ा हुआ है, वहाँ से जाकर के सारे वीडियो का अवलोकन करें और एग्जाम की तैयारी करें। जो लोग नए हैं स्टूडेंट प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो आइए हम लोग the problem of pollution पर स्टडी करते हैं, देखते हैं क्या है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और सबसे पहले हम लोग देखते हैं इंट्रोडक्शन, ठीक है। तो the problem of pollution is very burning and grave today. तो जो पर्यावरण प्रदूषण का प्रॉब्लम है वो आज बहुत ही ज्वलंत और गंभीर समस्या है। We have deteriorated the health of environmental today. आज हम लोग अपने इस वातावरण का, environment का जो हेल्थ है, स्वास्थ्य है, उसको डिटेरियोरेटेड कर दिए हैं, यानी बिगाड़ चुके हैं। Correct. Our water, soil and air has been absolutely polluted today. माने आज हमारा जो जल है, जो थल है, यानी पृथ्वी है, धरती है, और हमारा जो वायु है, पूरी तरह से पोल्यूटेड हो गया है, प्रदूषित हो चुका है। We breathe dirty air and we drink dirty water today. माने आज हम गंदी सांसें लेते हैं और गंदे जल का सेवन करते हैं। अब देखें काइंड्स ऑफ pollution, प्रदूषण के प्रकार। तो these are many kinds of pollution today. बहुत प्रकार के होते हैं pollution के आज, जैसे water pollution, air pollution, noise pollution, soil pollution, यानी जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण और भूमि प्रदूषण। ठीक है, इनके बारे में स्टडी करें। पहला पॉइंट है वाटर pollution, करेक्ट। तो water is life but we have polluted the water today. तो जल ही जीवन है, ठीक, वाटर इज लाइफ, जल ही जीवन है, लेकिन आज हम इस जल को क्या कर चुके हैं, प्रदूषित कर चुके हैं, पोल्यूटेड कर चुके हैं। We are leaving waste in the water today. आज हम जल में कचरे को छोड़ रहे हैं, leaving waste in the water today, यानी कि पानी में हम क्या कर रहे हैं, कचरे को छोड़ रहे हैं लगातार। We leave fertilizers, pesticides and waste materials of the industries in the waters. तो हम इस जल में क्या-क्या चीज़ें छोड़ते हैं, फर्टिलाइजर्स, उर्वरक और कीटनाशक और वास्ट मटेरियल्स यानी कि कचरे जो इंडस्ट्रीज से, उद्योगों से, फैक्ट्रियों से निकलती है, ठीक। And waste materials of the industries in the water, सीधे हम लोग पानी में उस इन चीज़ों को आ, लगातार छोड़ रहे हैं। So we use the dirty water and invite the disease. इस प्रकार से जब हम उन कचरों को, गंदगियों को पानी में छोड़ रहे हैं तो उस पानी का हम प्रयोग कर रहे हैं, अतः हम उस गंदे वाटर का प्रयोग कर रहे हैं और बीमारियों का न्योता दे रहे हैं, इनवाइट द डिजीज। अगला हेडिंग है एयर pollution. देखें, the smoke of factories, workshops and vehicles are increasing air pollution day by day. माने कि ये जो फैक्ट्रियों से, कल कारखानों से, गाड़ी मोटरों से जो स्मोक माने धुआं निकल रहा है, ये increasing air pollution day by day, यानी कि दिन प्रतिदिन प्रदूषण को इंक्रीजिंग माने बढ़ा रहा है। Air pollution may cause lungs disease, eyes and problems of breathing etc. जो वायु प्रदूषण है वो हमारे फेफड़ों की बीमारियों का सबब बन सकता है और हमारे आँखों में परेशानी कर सकता है और सांस की प्रॉब्लमों को उत्पन्न कर सकता है। तो जो वायु प्रदूषण है इससे हमारी आँख की बीमारी या लंग्स की बीमारी, फेफड़ों की बीमारी या श्वसन की बीमारी हो सकती है। अगला पॉइंट है नॉइस pollution, जो ध्वनि प्रदूषण है। तो नॉइस pollution में causes the deafness and the other human disease. जो नॉइस pollution है, ध्वनि प्रदूषण है, ये क्या लाता है? ये डिफनेस लाता है, बहरापन उत्पन्न करता है, बहरापन और तमाम प्रकार की ह्यूमन डिजीज माने मानव की बीमारियों को पैदा करता है। The horns and roars of vehicles and loud speaker produces the noise pollution. ठीक, तो जो तेज आवाज़ें होती है, हार्न्स होती है और गाड़ी मोटरों के जो रोर हैं, गर्जन हैं और लाउड स्पीकर की जो आवाज़ें हैं, लाउड स्पीकर, ये नॉइस pollution को प्रोड्यूस माने उत्पन्न करते हैं। अगला पॉइंट है सॉइल pollution, भूमि प्रदूषण। The blind haze use of fertilizers and pesticides in our crops may be cause of soil pollution. जो अंधाधुंध फर्टिलाइजर का प्रयोग है, कीटनाशकों का प्रयोग जो हम अपने फसलों में कर रहे हैं, वो सीधे भूमि को प्रदूषित करती जा रही है। So our body may be infected by the several disease through the grains. अतः आज अनाजों के माध्यम से हमारा जो बॉडी है वो बहुत प्रकार की बीमारियों से इन्फेक्टेड हो चुका है, या हम कह सकते हैं कि our body में भी इन्फेक्टेड माने प्रदूषित हो सकता है, इन्फेक्टेड हो सकता है, रोगग्रसित हो सकता है हमारा जो बॉडी है। तो इसका प्रिवेंशन देखें, रोकथाम देखें। We should not throw the rubbish and waste materials in the water. पानी में हमें कूड़े कचरे और जो कचरे हैं इनको फेंकना नहीं चाहिए। We should check the poisons smoke. हमें ये जो जहरीली धुएँ हैं इसको कंट्रोल करना चाहिए। We should control deforestation of green trees और हरे पेड़ों के कटाव को भी नियंत्रित करना चाहिए।
सो लास्ट में कंक्लूजन देखें, इसका निष्कर्ष क्या है। So public awareness is very must to check pollution. अतः आज लोगों की जागरूकता बहुत ही आवश्यक है कंट्रोल करने के लिए pollution को। We should realise our responsibility, हमने and obey the rules strictly. अतः।